गाइस ये कौन सा जानवर है और इसकी खास बात क्या है? टॉम एंड जेरी के बारे में एक वियर्ड सा Fact है। अगर चलती ट्रेन से आपका फ़ोन गिर जाए तो आपको वापस कैसे मिलेगा? लेडीज के शर्ट के बटन Left Side में क्यों होते हैं और कैसे ये आदमी अपनी मौत को चकमा दे सकता है? ऐसे ही अमेजिंग और mind blowing facts को जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। नंबर थर्टीन, आज के टाइम में सेल्फी लेना एक आम सी बात है, लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया की सबसे पहली सेल्फी कब और किसने ली थी? तो ये है दुनिया की सबसे पहली सेल्फी। इसे लिया था रॉबर्ट कार्नेलियस ने सन अठारह सौ उनतालीस में, करीबन एक सौ अस्सी साल पहले। और इस सेल्फी को लेने में पूरा एक मिनट लगा था और ये कुछ ऐसी दिखती है। नंबर ट्वेल्व, गाइज इस फोटो को देखकर बताओ कि ये कौन सा एनिमल है। शायद आप इसे आसानी से गैस नहीं कर पाओगे। ये फोटो है एक भालू की। बेसिकली अपने भालू को बालों के साथ देखा होगा, लेकिन अगर उसके बाल उतार दें तो वो कुछ ऐसा नजर आएगा। नंबर इलेवन, बी बी सी की एक न्यूज के अकॉर्डिंग स्वीडन के एक कपल ने अपने न्यू बोर्न बेबी का नाम ये रख दिया। अबे ये कैसा नाम है भाई? अब इस नाम को प्रोनाउंस करना इतना आसान तो नहीं होगा, इसलिए उन्होंने अपने बेबी का एक और निक नाम रखा, अल्बिन। अल्बिन तो ठीक है, लेकिन इस नाम का क्या? ऐसा उन्होंने इसलिए किया क्योंकि स्वीडन में स्ट्रिक्ट नेम का कोई नियम है, तो उससे उसको प्रोटेस्ट किया जा सके, इसलिए उन्होंने इतना अजीब और मुश्किल नाम रखा। ऑफिशियली और सभी डॉक्यूमेंट्स में उस बेबी का यही नाम रहेगा। नंबर टेन, अगर आप किसी ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हो और बाय चांस आपका मोबाइल फोन ट्रेन से नीचे गिर जाए तो आप क्या करोगे? कैसे आपका फोन आपको वापस मिलेगा? ये Fact आपको जरूर सुनना चाहिए, शायद किसी के काम आ जाए। बाय चांस अगर आपका फोन गिर जाए तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि वो कौन सा स्टेशन है। फोन गिरने के बाद आपको हवा नहीं मचाना है, बल्कि नीचे देखना है जहां पे फोन गिरा। अब रेल की पटरियों के बीच कुछ इलेक्ट्रिक पोल्स होते हैं, कुछ इस तरह के। इन पर कुछ नंबर्स भी लिखे होते हैं। तो जहां पे आपका फोन गिरा उसके आसपास कोई इलेक्ट्रिक पोल को देखना है और उसके नंबर को नोट कर लेना है। उसके बाद आपको आर पी एफ यानी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करनी है, वन थ्री एट या फिर वन एट नाइन, और उनको अपना स्टेशन बता देना है और इलेक्ट्रिक पोल का नंबर बता देना है। इसके बाद वो आपके फोन को ढूंढ लेंगे और अगले स्टेशन पर उसको दे देंगे और आप अपनी I D दिखाकर अपना फोन ले सकते हैं। Number nine, Tom and Jerry के बारे में तो आप जानते ही होंगे। उसके बारे में एक वियर्ड सा Fact ये है कि लास्ट एपिसोड में टॉम और जेरी सुसाइड कर लेते हैं। नंबर एट, इस एनिमल को देखो, इसका नाम है आर्मडिलोज। इसकी चमड़ी इतनी ज्यादा सख्त है कि अगर इसे किसी गन से शूट करे तो इसके अंदर गोली नहीं जाएगी, एक तरह से bullet proof skin. Number seven, केले की एक ऐसी वेराइटी है जिसका कलर ब्लू होता है और इसका नाम है ब्लू जावा। इसका टेस्ट वनीला आइसक्रीम जैसा होता है और मुझे नहीं लगता कि आपने पहले कभी इस केले के बारे में सुना होगा। Number six, जब भी आप किसी शोरूम में जाते हो तो बाहर कुछ इस तरह के स्टैच्यूज होते हैं जिन पर कपड़े पहनाए हुए होते हैं और जो कपड़ों की ऐड करते हैं। इन स्टैच्यूज को इंग्लिश में मैनेक्विन कहा जाता है। याद रख लो, शायद आपके कभी काम आ जाए। नंबर फाइव, चीन की एक लड़की है श्योली। इस लड़की के बीस बॉयफ्रेंड है और हर एक बॉयफ्रेंड ने गिफ्ट में उसे आईफोन सेवन दिया। अब आप सोचोगे कि इसमें नई बात क्या है, तो ट्विस्ट ये है कि इस लड़की ने इन सारे आईफोन्स को बेच दिया और उससे जो पैसा मिला उससे एक घर खरीद लिया। इसे कहते हैं स्मार्ट गर्ल। अगर कोई लड़की इस वीडियो को देख रही हो तो इससे कुछ सीखे, सीखे कुछ इससे। नंबर फोर, किसी भी पेपर को हम कितनी बार फोल्ड कर सकते हैं? एक बार, दो बार, पांच बार या फिर नॉर्मली सात बार। इससे ज्यादा फोल्ड करना मुश्किल हो जाता है। अगर हाईएस्ट की बात करें तो अब तक बारह बार फोल्ड करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड है, मतलब इससे ज्यादा फोल्ड करना मुश्किल है। लेकिन अगर हम इसे किसी तरह से तीस बार फोल्ड कर दे तो क्या होगा? तीस बार फोल्ड करने के बाद ये इतना ज्यादा थिक हो जाएगा कि अगर हम इसे धरती से फेंके तो चांद तक पहुंच जाएगा। बट तीस बार फोल्ड करना इम्पॉसिबल है। नंबर थ्री, इस व्यक्ति को देखो, इसका नाम है ग्राहम। इसकी कोई गर्दन नहीं है और इसकी गर्दन और फेस के पास एक्स्ट्रा फैट जमा हुआ है और इसके घुटने चारों ओर घूम सकते हैं। तो साइंटिस्ट का कहना है कि इस आदमी के कार एक्सीडेंट में बचने के चांस ज्यादा है, यानी ये अपनी मौत को चकमा दे सकता है। नंबर टू, इस घर को देखो, ये ईरान में मौजूद है और ये बना था सात सौ साल पहले। आज भी ये एग्जिस्ट करता है और कुछ ऐसा दिखता है। नंबर वन, अगर आप ड्रेसिंग के बारे में थोड़ी सी भी सेंस रखते हो तो आपको पता होगा कि जेंट्स की शर्ट के बटन राइट साइड होते हैं जबकि लेडीज के शर्ट के बटन Left Side होते हैं। ऐसा क्यों? गाइज इसका कोई एग्जैक्ट रीजन नहीं है, लेकिन जो भी थियरीज है मैं आपको बता देता हूँ। एटीन्थ सेंचुरी की वीमन अपने कपड़े खुद नहीं पहनती थी बल्कि कुछ हेल्पर या नौकरानियां रखती थी। उनकी जैकेट के बटन Left Side होने से उन मेड को आसानी होती थी उनको पहनाने के लिए। मेड के लिए कपड़े पहनाना ईजी हो इसलिए बटन Left Side होते थे। यहीं से यह ट्रेंड चला। जेंट्स के बटन राइट साइड होने का एक कारण यह है कि ज्यादातर लोग राइट हैंडेड होते हैं। ऐसे में अगर किसी ने कोई शर्ट या जैकेट में अपनी सिक्योरिटी के चलते या फिर कोई और रीजन से वेपन छुपा रखा है तो राइट साइड के बटन को खोलना लेफ्ट की कंपेयर में आसान होता है और वो इसे आसानी से निकाल लेते थे। लेडीज के बटन Left Side रखने का एक कारण ये भी था, ट्रेडिशनली जब हॉर्स राइडिंग की जाती थी तो लेडीज राइट की साइड पैर कर कर बैठती थी। ऐसे में अगर बटन Left Side हो गए तो हवा उसके टॉप में फ्लो नहीं कर पाएगी और उसके कपड़े एकदम सेफ रहेंगे। एक और सबसे फेमस कारण है the Napoleon theory. France के सम्राट नेपोलियन बोनापार्ट की इस इमेज को देखो, इसमें वो अपने हाथों को अपनी जैकेट में लिए हुए है और ये इमेज बहुत इंपॉर्टेंट थी। उस टाइम जेंट्स और लेडीज के कपड़े सेम होते थे, मतलब सेम साइड बटन। ऐसे में लेडीज ने इस इमेज को कॉपी करते हुए सेम पोजेज बनाना स्टार्ट कर दिया। एक तरह से उसका मजाक बनने लगा। जब बोनापार्ट को पता चला कि उसका मजाक बन रहा है तो उसने सभी वुमन को ऑर्डर दिया कि उनकी शर्ट या जैकेट के बटन उसके अपोजिट साइड होंगे और ऐसा करने से वो उसकी नकल नहीं कर पाएगी। तो यहां से भी इस ट्रेंड का चलन हुआ। Left Side बटन होने का एक मॉडर्न कारण ये भी है कि लेडीज को अपने बेबी के लिए ब्रेस्ट फीडिंग करना आसान रहता है। तो गाइज यही कुछ कारण है जिनके चलते लेडीज की शर्ट के बटन Left Side होते हैं। आपको इस वीडियो में सबसे मजेदार facts कौन सा लगा नीचे comment करके जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और ऐसे ही अमेजिंग mind blowing facts जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी ऑन कर ले। See you in next video, bye.